जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं पीडब्ल्यूडी की नई भर्ती के बारे में। आप सभी को बता दें, Public Work Department के तरफ से 5000 पदों पर आपका नई भर्ती का नोटिफिकेशन आया है और ये वैकेंसी आप सभी को बता दें एट पास पर है। अगर आप सिंपली एट पास है तो आप सभी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं और इसमें किसी भी तरह के एग्जाम कंडक्ट नहीं होता है। ओनली आपका जो है इसमें इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा और उसके बाद जो है आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और then जो है आपका फाइनल सिलेक्शन इसमें हो जाता है। तो आज की इस वीडियो में इसी भर्ती के बारे में आप सभी को बताने वाले हैं। वीडियो में आप सभी बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं, ये रहा इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन। और आप सभी को बता दें, ये नोटिफिकेशन हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट की तरफ से जारी किया गया है, जिसमें आपका टोटल पोस्ट जो है 5000 रहने वाला है और ये पोस्ट मल्टी टास्क वर्कर के लिए जारी किया गया है पीडब्ल्यूडी के तरफ से। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं वैकेंसी की और कंप्लीट डिटेल्स की। तो आप सभी को बता दें, इसमें इंडियन जो है सिटीजनशिप आपके पास होना चाहिए। इसके बाद एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो अगर आप सभी एट क्लास पास है तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आप सभी को बता दें, इसमें एक कंडीशन है कि ये जो है आप हिमाचल प्रदेश से जो है आप होना चाहिए, यानी कि अगर आप सभी हिमाचल प्रदेश से एट क्लास पास किए हैं तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, या हिमाचल प्रदेश के अगर आप निवासी हैं लेकिन अगर आप दूसरे जगह से एट क्लास पास किए हैं तो भी आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ के जो परमानेंट रेसिडेंट सर्टिफिकेट है वह आपसे मांगा जाएगा, यानी कि निवास प्रमाण पत्र जिसे डोमिसाइल सर्टिफिकेट भी बोलते हैं। तो ये जो है हिमाचल प्रदेश का आपके पास होना चाहिए, तभी जाकर आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अदर स्टेट वाले जो कैंडिडेट है वह इस फॉर्म को फिल नहीं कर पाएंगे, केवल हिमाचल प्रदेश के लिए जो है ये वैकेंसी निकल कर आया है। इसके बाद एज क्राइटेरिया की बात करें तो 18 से 45 इसमें रहने वाला है। यहाँ पे एज आप सभी देख सकते हैं। और दोस्तों आप सभी को बता दें, इसमें जो आपका डॉक्यूमेंट लगेगा वह आधार कार्ड लगेगा, सर्टिफिकेट ऑफ एज प्रूफ, और इसके अलावा आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं सर्टिफिकेट ऑफ हिमाचली बोनाफाइड आपको लगेगा। और यहाँ पे भी और काफ़ी सारे जो है क्लास टेंथ का जो है मार्कशीट आपके पास होना चाहिए। अभी जो आप सभी को बता दें कि ये जो आपका भर्ती जारी किया गया है इसकी फॉर्म अप्लाई डेट जो है अभी नहीं आया है, यानी कि इसका फॉर्म अप्लाई का जो है डेट इसमें मेंशन नहीं किया गया है कि इसका फॉर्म कब से अप्लाई शुरू किया जाएगा। तो जैसे ही इसका फॉर्म अप्लाई डेट शुरू होता है आप सभी को इन्फॉर्म कर देंगे। हालांकि अभी जो है ये केवल शॉर्ट नोटिस आया है और इसमें जो है आपका डायरेक्ट सिलेक्शन होने वाला है, किसी भी तरह की इसमें एग्जाम जो है कंडक्ट नहीं कराया जाता है। तो जैसे ही इसका जो है फॉर्म अप्लाई शुरू किया जाता है आप सभी को वीडियो इस चैनल पर देखने को मिल जाएगा। कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।